तो चलिए बच्चों सॉल्व करते हैं question number two and question number three बेटा। ये दोनों क्वेश्चन एक कॉन्सेप्ट क्लियरिंग क्वेश्चन है और एक ताबड़तोड़ क्वेश्चन है। तो चलिए वीडियो को पॉज करके ईमानदारी से खुद से ट्राई करिए। ये क्वेश्चन नंबर टू बेटा बहुत ही सिंपल है, ये तो आप कर ही लेंगे। उसके बाद सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, नीट और जेई वाले बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए ध्यान से देखिए, क्वेश्चन नंबर टू में हमसे कह रहा है find angular momentum about O and A बेटा। एक पॉइंट ओ है और एक पॉइंट ए है, इनके अबाउट हमें क्या निकालना है, angular momentum निकालना है। सीधी सी बात है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो देखिए बच्चों, हमें अगर निकालना हो angular momentum about this point O, तो क्या करना पड़ेगा, फॉर्मूला क्या रहेगा, वही रहेगा। बोलिए अबाउट ओ angular momentum हो जाएगा एम वी आर परपेंडिकुलर। यहां पे परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है अबाउट दिस पॉइंट ओ बेटा। ओरिजिन से देखिए बेटा, इस मास का परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो यही होगा, ठीक, बोलिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो यही होगा आर परपेंडिकुलर। इसकी वैल्यू क्या होगी बेटा, देखिए इस मास का कोऑर्डिनेट गिवन है, ये मास कहां पे रखा है, ए कॉमा बी पे। तो जो पहला वाला होता है वो होता है एक्स एक्सिस का डिस्टेंस और दूसरा वाला जो लिखा होता है उसके बगल में वो होता है वाई एक्सिस का डिस्टेंस। तो देखिए यानी कि ए कॉमा बी कोऑर्डिनेट है, इसका मतलब क्या है, ये डिस्टेंस ए होगा और ये डिस्टेंस वाई एक्सिस के अलोंग कितना होगा, बी होगा। एक्स के अलोंग ए, वाई के अलोंग बी। तो यहां से हम कह सकते हैं हमें तो वाई वाला चाहिए, यानी कि आर परपेंडिकुलर, ये हमारा बी हो जाएगा। क्लियर? तो हम कह सकते हैं angular momentum about this point O हम निकाल सकते हैं ऐसे, मास है बेटा एम, वेलोसिटी इसकी यू है, इंटू आर परपेंडिकुलर कितना है, बी है, ठीक, तो बी रख दिया। फिर यहां से क्या दोगे, अपना आंसर हो जाएगा एम यू बी बेटा। ये आ गया angular momentum about this point O बेटा। <coughs> एक्सक्यूज मी। अच्छा, अब मैं पूछूं क्या होगा डायरेक्शन angular momentum का, तो कोई दिक्कत नहीं है। इस पॉइंट ओ से क्या करो, एक पोजिशनल vector बना लो, ऐसे होगा बेटा आर पोजीशन vector, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। ओ से निकालें तो पोजीशन vector कैसा होगा, आर ऐसे होगा, वेलोसिटी ऐसे है। तो हमने आपसे क्या कहा था डायरेक्शन के लिए, आर क्रॉस यू करो। डायरेक्शन के लिए क्या करना है, आर से क्रॉस करो वी, यानी कि वेलोसिटी, बोलो तो आर क्रॉस वी करना है। तो आर क्रॉस वी, आर ऐसे वी ऐसे है बेटा, तो आर से क्रॉस करोगे वी की तरफ, बोलिए राइट हैंड थंब रूल लगाइए, आर क्रॉस वी, आर से क्रॉस करो या कर लो अपनी फोर फिंगर को कर्ल करो वी की तरफ, ठीक है। तो थंब का डायरेक्शन इनवर्ड है, यानी कि angular momentum भी इनवर्ड होगा, तो हम कह सकते हैं माइनस के कैप होगा डायरेक्शन। बोलिए के कैप क्या एक यूनिट vector है जो डायरेक्शन बता रहा है कि angular momentum इनवर्ड होगा। क्लियर? ठीक है, इनवर्ड यानी कि नेगेटिव जेड एक्सिस में, ठीक। अच्छा, अब देखिए अगर मैं पूछूं angular momentum अबाउट ए बेटा क्या हो जाएगा, बोलिए वो जीरो हो जाएगा। क्यों जीरो हो जाएगा जल्दी बताओ, अभी जस्ट पहले वाले क्वेश्चन बताया था। ओ से देखोगे तो बोलिए बेटा ओ से ये डिस्टेंस है, बोलिए इस मास तक का ये डिस्टेंस है, मगर ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस थोड़ी ना है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो जीरो होगा। बोलिए हाँ या ना, बोलिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस बोलिए जीरो होगा, जिसके वजह से angular momentum about this point O zero होगा। क्लियर? <coughs> सॉरी खांसी बहुत आ रही है आज, पक्का समझ गए। चलिए कॉपी कर लीजिए, अब खुद से एक बार ट्राई करिए क्वेश्चन नंबर थ्री में, मैं तब तक मिटा रहा हूं क्वेश्चन नंबर टू को, ठीक है, हो गया ये कॉपी। चलिए ट्राई करिए क्वेश्चन नंबर थ्री। चलिए बच्चों अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है हमसे। The particle of mass m is moving along y axis, और उसकी इक्वेशन गिवन है, जिस डायरेक्शन में मूव कर रहा है बेटा उसकी इक्वेशन गिवन है। बोलिए कितना, y is equals to under root three x plus four. फिर कह रहा है find angular momentum about O and A. O और ए के अबाउट हमें angular momentum निकालना है, क्वेश्चन में ये कह रहा है। कोई दिक्कत नहीं, बहुत आसान क्वेश्चन है। तो देखिए इस बार हमें ना ही एंगल की बात कह रहा है, ना ही हमको यहाँ पे परपेंडिकुलर कुछ डिस्टेंस दिख रहा है, तो क्या करना पड़ेगा उसके लिए हमें यहाँ पे y की इक्वेशन गिवन है, y की इक्वेशन गिवन है, तो यहां से हम कह सकते हैं, जरा y की इक्वेशन लिखो, y is equals to कितना है बोलिए, under root three x plus four. बेटा याद करिए आपने पढ़ी थी इक्वेशन या लाइन की इक्वेशन क्या होती है, जर्नल भैया इक्वेशन ऑफ लाइन क्या होती है वो आपने पढ़ी थी, याद करिए y is equals to m x plus c. बेटा c क्या होता था, इंटरसेप्ट, c क्या होता था, इंटरसेप्ट, या कह लो y इंटरसेप्ट, क्योंकि y की इक्वेशन लिख रहे हो, y इंटरसेप्ट, ठीक है। तो यहां से आप कह सकते हो, बोलिए y इंटरसेप्ट क्या होगा, बोलिए c क्या है यहां पे इंटरसेप्ट, तो c की वैल्यू फोर हो गई। देखिए c के कंपेयर करो बेटा, इस इक्वेशन को इस इक्वेशन से कंपेयर करो, तो c की वैल्यू फोर है, तो यानी कि ये जो इंटरसेप्ट दिख रहा है ये लाइन y के अलोंग इंटरसेप्ट, ठीक है, ये हमें फोर गिवन है, कोई दिक्कत नहीं। <coughs> अच्छा अब देखिए x के साथ जो जुड़ा होता था वो m होता था, m यानी कि स्लोप, ठीक है, m यानी कि स्लोप, और वो कितना गिवन है, अंडर रूट थ्री गिवन है। तो हम यहां से कह सकते हैं, बोलिए m कितना है, अंडर रूट थ्री के बराबर है। M यानी कि स्लोप, और स्लोप कैसे निकालते हैं, tan थीटा से निकालते हैं। तो हम कह सकते हैं कि m की जगह tan थीटा रख दिया, तो tan theta is equal to under root three. बोलिए tan थीटा की वैल्यू अंडर रूट थ्री कब आती है, जब थीटा की वैल्यू 60 डिग्री होगी। तो हम कह सकते हैं कि थीटा यहाँ पे कितना होगा, 60 डिग्री होगा, बड़े आराम से, ठीक है। मगर दिक्कत क्या है, ये थीटा कहाँ से है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, तो ध्यान दीजिएगा बच्चों, जो थीटा आपको गिवन है बोलिए वो यहां से गिवन है, बोलिए ये जो आपको थीटा गिवन है ये कितना है, 60 डिग्री। ये बोलिए पहले बात समझ में आई कि नहीं आई? बोलिए गलती मत करिएगा, थीटा यहां से ये गिवन है, क्लियर? <coughs> अच्छा कोई दिक्कत नहीं बेटा। अगर थीटा ये होगा, बोलिए 60 डिग्री, तो ये एंगल कितना होगा, 30 डिग्री। बोलिए ये कितना होगा, 30 डिग्री होगा, और ये 30 होगा तो ये भी 30 होगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल, कोई दिक्कत इसमें नहीं होनी चाहिए। अच्छा अब देखिए जरा फॉर्मूला क्या था। सबसे हम पहले क्या करते हैं, angular momentum अबाउट ओ निकालने की कोशिश करते हैं। M V R perpendicular, mass कितना है बच्चों जल्दी बताइए, एम है रख दिया, वेलोसिटी कितनी है यू है बेटा, यहां पे रख दिया, कोई दिक्कत नहीं। अब आर परपेंडिकुलर क्या रखें, आर परपेंडिकुलर निकालना पड़ेगा। अब देखिए आप अबाउट दिस पॉइंट ओ निकाल रहे हो angular momentum, तो इस पॉइंट ओ से देखिए क्या परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये 4 है, क्या ये डिस्टेंस होगा? नहीं बेटा, देखिए आपका जो ये जा रहा है, देखिए बोलिए वेलोसिटी है, वेलोसिटी के डायरेक्शन में देखो परपेंडिकुलर डायरेक्शन क्या होगा, बोलिए ये होगा कि नहीं होगा? ओ से देखिए ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा। <clears throat> देखिए ये ऐसे मूव कर रहा था और उसके परपेंडिकुलर डिस्टेंस ओ से देखिए यही तो होगा, यही आर परपेंडिकुलर होगा। बोलिए हाँ या ना, आर परपेंडिकुलर होगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब ये आर परपेंडिकुलर कैसे निकालोगे? अब देखिए ये डिस्टेंस आपको पता है 4, तो इसको रिजॉल्व करो, इसका क्या करो, इसको इस रिजॉल्व को लो, स्प्लिट कर लो। कैसे करोगे? तो एक हो जाएगा, देखिए बेटा ये है हमारा 4 और ये डिग्री एंगल कितना है 30 डिग्री, तो रिजॉल्व कैसे होगा, ये हो जाएगा 4 कॉस 30, 4 कॉस 30, क्या ये परपेंडिकुलर? नहीं, इसको तो मतलब ही नहीं, तो ये हो जाएगा 4 कॉस 30, इससे मतलब नहीं, और एक हो जाएगा 4 साइन 30 इस डायरेक्शन में। बोलिए एक मिलता इस डायरेक्शन में 4 साइन 30, क्योंकि 30 डिग्री एंगल है ना, ठीक, क्लियर। अच्छा अब ये देखो 4 साइन 30 है, ये एक वेक्टर है, मगर ये इसके बराबर तो होगा आर परपेंडिकुलर के बराबर। बोलिए इसको जब शिफ्ट कर लोगे इधर तो ये किसके बराबर है? अरे parallel shifting of vector allowed होती है, ठीक है। तो ये 4 साइन 30, तो ये भी आर परपेंडिकुलर भी 4 साइन 30। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? बोलिए, तो हम कह सकते हैं यहां से, बोलिए आर परपेंडिकुलर कितना हो जाएगा 4 साइन 30। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? ये फील आया कि नहीं? सबसे इंपॉर्टेंट बात, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए तो हम यहाँ पे आर परपेंडिकुलर कितना रख देंगे, 4 साइन 30 रख देंगे प्यारे बच्चों, ठीक है। तो हम कह देंगे आंसर आ जाएगा एम यू 4 इंटू बोलिए फोर इंटू साइन थर्टी, बोलिए कितना हो जाएगा, साइन थर्टी होता है हाफ, फिर ये जाएगा वन जा, ये फोर जाएगा टू जा, तो अपना आंसर आ जाएगा कितना, बोलिए टू एम यू बेटा। ठीक है, ये आ गया angular momentum की मैग्नीट्यूड आ गया है। अब डायरेक्शन क्या होगा, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखिए बोलिए, अगर हम बात करें पोजीशन vector की, तो बेटा वो कैसा होता, खुद सोचो। आप उस पॉइंट से जिस पॉइंट से angular momentum निकाल रहे हो, अगर पोजीशन vector देखना है तो कोई दिक्कत नहीं, बस वहां से देखो मास कहां पे, पोजीशन vector ऐसे आता, ऐसे जाता, हाँ या ना, क्लियर, ऐसे जाता। आर क्रॉस वी करो, आर क्रॉस यू कर लो बेटा, बोलो क्रॉस प्रोडक्ट लगा दो, जिस डायरेक्शन में थंब होगा उसी डायरेक्शन में angular momentum होगा। R cross U, thumb inward यानी कि angular momentum इनवर्ड जा रहा है, यानी कि माइनस जेड एक्सिस में, यानी कि minus के कैप। माइनस जेड एक्सिस होती है तो यूनिट कैप, यूनिट vector कौन सा लगता है, minus के कैप। प्लस जेड एक्सिस तो प्लस के कैप, खत्म बात, क्लियर। ये माइनस चाहो तो बेटा आप यहाँ पे भी शिफ्ट कर सकते हो हटा करके, कोई दिक्कत नहीं है, समझ गए। अब चलिए निकालते हैं angular momentum अबाउट ए बेटा, तो कितना होगा, जीरो होगा। क्यों जीरो होगा बताइए, क्योंकि अगर आप इस पॉइंट ए से निकालोगे, देखिए ये ऐसे मूव कर रहा है, क्लियर, और ये डिस्टेंस देखिए उसी के पैरेलल ही तो है। बोलिए अगर आपसे कोई पूछे कि पोजीशन vector कैसा होता ए से, तो ए का पोजीशन vector एकदम सीधे जाता, जिस डायरेक्शन में यू होता यानी कि पैरेलल होता, तो भैया आर परपेंडिकुलर जीरो होता, सीधी सी बात है, आर परपेंडिकुलर जीरो होता। क्लियर, समझ गए पक्का, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नहीं आ रहा तो फील कर लो, लो भैया एक और तरीके से फील करा देते हैं, जीरो कैसे आ रहा, आ रहा है सोच रहे होगे ना बार बार। तो देखिए बेटा आर परपेंडिकुलर जीरो था, तो यहाँ पे देखिए इस फॉर्मूले से निकालते तो यहाँ पे रखते जीरो हो जाता। ठीक, एक और फॉर्मूला आपने पढ़ा था, डरो मत रटो मत, M R V sine theta, ठीक है, साइन थीटा, ये फॉर्मूला पढ़ा था। अब देखो यू ऐसे, देखिए थीटा क्या होता था, वेलोसिटी और पोजीशन vector के बीच का एंगल। अगर ए से निकालो तो पोजीशन vector कैसा होता, बोलिए, ऐसा होता, एकदम पैरेलल होता यू के। बोलिए अगर ए से देखते तो यू और आर पैरेलल ही तो होते, देखिए इसका पोजीशन vector एकदम यू की तरफ पैरेलल होता तो थीटा जीरो होता उस केस में, जीरो होता, तब यहां पे आप थीटा की वैल्यू जीरो रखते तो कितना आ जाता, पूरा जीरो आ जाता। तो angular momentum अबाउट ए, देखो ऐसे भी जीरो आ रहा है, ऐसे भी आ रहा है, तो रटो मत, फील करो, ठीक है, ये समझाने के लिए बनाया था, कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक। तो I hope आपने इस क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व किया होगा, आपका भी आंसर आया होगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा किन किन बच्चों का आंसर आया था। नीट और जेई वाले बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है। साइड हो रहा है, फिर करते हैं next question.